चलिए दोस्तों, बात करते हैं एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा, यदि कोई दुकानदार दो सौ पचास रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से काजू खरीदता है और उसे दस रुपये प्रति पचास ग्राम के हिसाब से बेचता है तो उसे कितना लाभ होगा, ये एग्जामिनर ने मुझसे पूछा। यदि एग्जामिनर आपको क्वेश्चन इस तरह से देता है कि एक रुपये में उसने दस आर्टिकल खरीदे और एक ही रुपये में दस आर्टिकल बेच दिए, तो जो बेचे हुए आर्टिकल का प्राइस होगा वो आपका कॉस्ट प्राइस होगा और जो आपका बेचा हुआ है वो आपका सेलिंग प्राइस होगा। तो आप इस तरह से अपना प्रॉफिट एंड लॉस की गणना कर सकते हैं। यानी कि सिंपल सी बात है, यहाँ पर आपको अच्छे समझ में आएगा। देखिए एग्जामिनर ने मुझसे कहा दो सौ पचास रुपये में वो एक किलोग्राम खरीदता है और दस रुपये में वो पचास ग्राम बेचता है, तो एग्जामिनर पूछ रहा है कि उसका प्रॉफिट और लॉस क्या होगा। तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ से आप क्या निकाल लीजिए, ये यहाँ से आप पहले एक रुपये में कितने ग्राम खरीदा वो वैल्यू निकाल लीजिए और एक रुपये में कितने ग्राम बेचा वो निकाल लीजिए। तो देखिए दो सौ पचास रुपये में उसने एक हज़ार ग्राम खरीदा, तो पच्चीस चौके सौ, एक रुपये में वो क्या करता है चार ग्राम वो क्या करता है आपका आपका खरीदता है। और फिर कहता है कि दस में पचास ग्राम, यानी कि एक रुपये में कितना पाँच ग्राम बेच देता है। तो सिंपल सी बात है, जो ये पाँच ग्राम है वो आपका कॉस्ट प्राइस होगा और ये चार ग्राम जो है वो आपका सेलिंग प्राइस होगा, यानी कि पाँच रुपये वाली चीज़ चार रुपये में बेच रहा है। इसका मतलब एक बटे में आपका पाँच इंटू में अगर सौ करेंगे तो ये आपके पास में जो आएगा वो लॉस परसेंट आ जाएगा। वो कितना आएगा आपका बीस परसेंट आएगा, बीस परसेंट इसका लॉस पर लॉस परसेंटेज आएगा। अब चलिए इसको एक बार और करते हैं, क्योंकि यहाँ पर शायद अच्छे से समझ में नहीं आएगा, बट ये यहाँ पर समझ में आ जाएगा। देखिए करना तो आपको ऐसे है कि देखिए इसने जैसे मैंने सोल्व किया था, यहाँ पे देखा एक रुपये का एक रुपये में चार आर्टिकल खरीदा है, तो चार आर्टिकल का सीपी वो बराबर होगा आपका कि एक रुपये में पाँच बेच रहा है तो पाँच आर्टिकल के एसपी के बराबर होगा। तो ये जो सीपी वाली वैल्यू होती है वो इसके लिए होती है और जो एसपी वैल्यू इसके लिए होती है, यानी कि सीपी अपॉन में एसपी बराबर में पाँच बटे में चार। देखिए यही वैल्यू आ रही ना, पाँच की वैल्यू पाँच रुपये की चीज़ चार में बेच रहा है, यानी कि एक बटे में चार इंटू सॉरी एक बटे में पाँच इंटू में अगर सौ करेंगे तो ये आपका ट्वेंटी परसेंट का क्या आ जाएगा, आपका आपका लॉस आ जाएगा। अगर इससे भी समझ में नहीं आता तो फिर आप इस तरह से देखिए, एग्जामिनर ने क्या कहा था कि भाई एक रुपये में कितने आर्टिकल खरीद रहा है, वो चार आर्टिकल खरीद रहा है, यानी कि एक रुपये में चार आर्टिकल खरीद रहा है, तो वो एक रुपये में कितने बेच रहा है, आपके पाँच आर्टिकल बेच रहा है। सबसे पहली बात तो मुझे ये पता होना चाहिए कि भाई एक रुपये में एक चार आर्टिकल खरीद रहा है और एक रुपये में पाँच आर्टिकल खरीद बेच रहा है, तो मुझे टोटल आर्टिकल परचेजिंग चाहिए और टोटल आर्टिकल मेरे को सेलिंग चाहिए, मतलब कि वो कितने आर्टिकल कितने पैसे में बेच रहा है टोटल और कितने खरीद रहा है, यानी कि क्वांटिटी बराबर चाहिए। तो इन दोनों का अगर एलसीएम निकालूंगा तो एलसीएम मेरे पास ट्वेंटी आएगा, इससे अगर मैं पाँच से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये पाँच चौक बीस बचेगा, यानी कि पाँच रुपये में वो अब सेम क्वांटिटी यानी कि बीस खरीद रहा है, इस पाँच को चार से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये पाँच सौ बीस, यानी कि चार रुपये में वो क्या कर रहा है आपका आपका बीस बेच रहा है, यानी कि जितने खरीद रहा है वो उतने ही बेच रहा है। तो देखिए सिंपल सी बात है, पाँच रुपये में उसने खरीदा, चार रुपये में बेच रहा है, यानी कि पाँच रुपये में बीस खरीद रहा है और चार रुपये में आपके बीस बेच रहा है। तो इसका मतलब एक बटे में चार, सॉरी एक बटे में पाँच क्रय मूल्य नीचे आएगा, इंटू में हंड्रेड करूँगा तो मेरे पास में जो आएगा वो बीस परसेंट का लॉस आएगा। और अगर कहते हैं कि सर इससे भी नहीं समझ में आया तो भैया आज ही फिर सिंपल बेसिक तरीके से करते हैं। इसने एग्जामिनर ने क्या कहा कि भाई देखो एक रुपये में वो चार खरीद रहा है, तो अगर एक रुपये को चार से डिवाइड करूँगा तो ये मेरे पास में इसका कॉस्ट प्राइस आएगा एक आर्टिकल का, एक आर्टिकल उतने रुपये में खरीद रहा है। और कहता है कि भाई एक रुपये में पाँच बेच रहा है, तो एक रुपये को अगर पाँच से डिवाइड करूँगा तो ये मेरे पास में विक्रय मूल्य आ जाएगा एक आर्टिकल का, ठीक है। अब मुझे पता है एसपी है और ये मेरे पास सीपी है, तो इन दोनों का डिफरेंस करूँगा तो ये वन बाय में फाइव माइनस का वन बाय में फोर और अपॉन में सीपी, सीपी यानी क्रय मूल्य यानी वन बाय फोर रखूँगा और इंटू में हंड्रेड करूँगा तो मेरा लॉस या प्रॉफिट आएगा। अगर ये मेरा नेगेटिव में आएगा तो मेरा लॉस आएगा और अगर मेरा पॉजिटिव में आएगा तो मेरा प्रॉफिट आएगा। यहाँ दोनों का एलसीएम लूँगा तो एलसीएम मेरे पास बीस आएगा, तो बीस बनाने के लिए क्या करूँगा, इससे आपका बीस, इसको मल्टीप्लाई उससे आपका चार से और इंटू में चार से, तो ये मेरे पास चार बटे में कितना आ जाएगा आपका बीस, सॉरी चार बटे में आपका आपका बीस, ये हो जाएगा आपका कितना, पाँच से यहाँ मल्टीप्लाई पाँच से मल्टीप्लाई, तो ये माइनस का फाइव बाय में ट्वेंटी, अपॉन में सी पी कितना वन बाय में फोर, इंटू में हम करेंगे इसे हंड्रेड, सॉल्व करेंगे तो डिफरेंस आएगा नेगेटिव में आ रहा है, इसका मतलब वन बाय में आपका ट्वेंटी अपॉन में वन बाय में फोर आएगा, इंटू में आप इसे हंड्रेड करेंगे तो ये जो ये फोर है वो ऊपर मल्टीप्लाई, ये यहाँ पर मल्टीप्लाई आएगा, यानी वन बाय में ट्वेंटी इंटू में फोर बाय में वन इंटू में हंड्रेड करेंगे तो चार पंजे बीस यानी बीस परसेंट, यानी बीस परसेंट का क्या होगा आपका नुकसान होगा, यानी कि ऑप्शन जो आपके पास में ए होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। देखिए करना तो आपको हमेशा इस तरह से ही है, अगर आप इसको ओरली करना चाहते हैं और थोड़ा सा और डिटेल में करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं कि उन दोनों की ना क्वांटिटी को बराबर कर दीजिए, मतलब कि जितने कितने में, मतलब एक फिक्स रेट, मतलब कि टोटल उसने कितनी क्वांटिटी खरीदी कितने रुपए में और टोटल उतनी ही क्वांटिटी कितने बेची। अगर मुझे सेम क्वांटिटी में सेम क्वांटिटी का सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस मिल जाए तो मैं आसानी से अपना आंसर निकाल सकता हूँ। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।